हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आप लोगों के साथ अपना एक्सपीरियंस शेयर करना चाहती हूँ। एज अ new पेरेंट मैंने जो एक्सपीरियंस किया है और वो सारी चीज़ें मैं आपको शेयर करके बताना चाहती हूँ जो कि आपके लिए भी हेल्पफुल हो। जब भी हम एक new baby को जन्म देते हैं तो हमारे दिमाग में बहुत सारे क्वेश्चंस होते हैं कि हमें क्या करना चाहिए, क्या नहीं करना चाहिए, क्या baby की एक्टिविटी होगी। तो आ, मैं कुछ कुछ पॉइंट्स आपको बताती हूँ जो शायद आपको बहुत हेल्पफुल हो फ्यूचर में। तो आ, सबसे पहले तो कॉन्ग्रेचुलेशन कि आप नए पेरेंट्स बने हैं। और पहला मैं सबसे पहली बात आपको बोलना चाहूँगी, baby जब जन्म लेता है तो वो पूरी तरह आप पे डिपेंडेंट होता है और बहुत सारी चीज़ें हैं जो वो आ, आ, आपके पेट में सीख चुका होता है, बट बहुत सारी चीज़ें जो आपको उसे सिखानी होती है। जैसे कि आप जब भी baby आता है तो हम ये देखते हैं कि आ, आ, उसके लिए सारी चीज़ें नई हैं क्योंकि वो एक अंधेरे में था नौ महीने तक और बाहर आता है और वो सारी चीज़ें उसके लिए नई है, एटमॉस्फेयर नया है और आसपास की चीज़ें सब चीज़ उसके लिए बहुत नया है। तो जब भी वो उस चीज़ को फ़ील करता है तो उसमें बहुत सारे चेंजेस आएंगे। तो शुरू के दस दिन में तो आप बहुत सारे चेंजेस उसकी बॉडी में ही देख पाएंगे, उसके स्किन के कलर में कि वो कैसा कलर है, रेड है, पिंकिश है, फिर उसके बॉडी का कलर भी चेंज होता है और कई बार उसमें रैशेस भी दिखते हैं हमको और बहुत सारे चेंजेस दिखते हैं। जैसे कि शुरू में डॉक्टर लोग बोलते हैं कि जॉन्डिस तो सारे बच्चों को ही होता है, बट इसको लेके भी बहुत सारी चीज़ें आपको ध्यान में रखनी है। तो मैं वो पॉइंट्स आपको भी बताती हूँ। तो सबसे पहले आ, आ, आप जैसे ही baby को जन्म देंगे तो सबसे पहले तो आपको अपना ब्रेस्ट फीड कराना है उसे, जिससे कि baby के अंदर जितनी सारी baby के अंदर का जो भी है वो उसके मोशन के थ्रू बाहर निकल जाए और हमारे baby को जॉन्डिस का ख़तरा बिल्कुल ना के बराबर हो जाए। वैसे तो जॉन्डिस सभी बच्चों को होता ही है, बट अगर आप उसको regularly in every two hour feed कराएंगी तो आपको जॉन्डिस का खत, आपके बच्चे को जॉन्डिस का ख़तरा बिल्कुल भी नहीं होगा और सारा कुछ वो मोशन के थ्रू बाहर निकाल देगा और वो आपका baby बिल्कुल हेल्दी रहेगा। ये चीज़ें आपको सिर्फ आठ से दस दिन तक ध्यान देनी है, उसके बाद ऑटोमेटिकली जॉन्डिस का ख़तरा कम हो जाता है। baby जब पैदा होता है तो उसे हिकअप्स बहुत आते हैं, तो इसका मतलब ये नहीं कि उसको कुछ प्रॉब्लम है या फिर उसको कुछ इंडाइजेशन है, कुछ नहीं, वो ऑटोमेटिक है, वो आएगा ही baby को और काउंटलेस टाइम आएगा। आपको उसके लिए वरी करने की ज़रूरत नहीं है और आपको इसके लिए कुछ दिखाने की भी ज़रूरत नहीं है डॉक्टर को। और दूसरा स्नीजिंग, baby को स्नीज़ भी होगा, इसका मतलब ये नहीं कि उसे सर्दी है, उसका मतलब ये नहीं कि उसे कुछ एलर्जी है, ऐसा बिल्कुल नहीं है, क्योंकि सारा कुछ एटमॉस्फेयर उसके लिए नया है। पहले वो वाटर के थ्रू ब्रीदिंग करता था, जो हमारे इम्यूनिटी फ्लूइड से उसको ऑक्सीजन मिलता था, बट अभी वो एयर के थ्रू ब्रीथ कर रहा है, तो ऑब्वियस है कि ये सारे चेंजेस उसमें होंगे। तो स्नीजिंग भी होती है, तो इसका मतलब ये नहीं कि आपको एसी ऑफ कर देना है, आपको एक लेवल मेंटेन रखना है, जैसे कि उसका temperature thirty five to thirty seven degree Celsius होना चाहिए। तो baby का टेम्परेचर इतना है तो आपको इसके लिए वरी करने की ज़रूरत नहीं है। और आपको ये भी नहीं कि फ़ैन ऑफ रखना है, एसी ऑफ रखना है, आपको एक रूम टेम्परेचर जो होता है वो मेंटेन करके रखना है। बट इसमें एक इंपॉर्टेंट चीज़ है कि आपका baby अभी तक एक वार्म वेदर के अंदर था, आपके पेट के अंदर, बट अब वो बाहर आ चुका है, तो उसे इतने जल्दी से ठंडे एटमॉस्फेयर को अडॉप्ट करने की आदत नहीं है। तो आपको शुरू के आठ से दस दिन baby को रैप करके रखना है। रैप इन the sense आपको baby को पूरी तरह कवर कर देना है किसी भी रैप, कोई भी कपड़े से, जिससे कि उसको गर्माहट फील हो। सबसे पहला पॉइंट ये है। बट आपको ये चीज़ ध्यान रखनी है, जब आप फीड कराते हैं तो आपको रैपर हटा देना है, अदरवाइज़ baby को लगेगा वो अभी भी पेट में है और उसे खाना अपने आप मिलेगा और वो शक नहीं करेगा। इसलिए ज़रूरी है कि जब आप फीड कराएं तो वो रैपर को हटा दें और baby को एकदम फ्री रखें, जिससे कि वो आराम से आपका फीड ले सके। पॉइंट मैं आपसे शेयर करना चाहूँगी वो है रिगार्डिंग अम्बिलिकल कॉर्ड। पहले तो अम्बिलिकल कॉर्ड के थ्रू उसे पेट में खाना मिलता था, बट अब अम्बिलिकल कॉर्ड की इसकी कोई ज़रूरत नहीं है क्योंकि हम हम उसको फीड करा रहे हैं। तो अम्बिलिकल कॉर्ड में क्लिप लगा होता है जो कि डॉक्टर्स जब उसे कट करते हैं तो वो लगाते हैं, तो वो जब वो मॉइस्ट रहता है बट वो दो से तीन दिन के अंदर ड्राई होना स्टार्ट हो जाता है। बट ज़रूरी नहीं कि आपका अम्बिलिकल कॉर्ड दो से तीन दिन के अंदर ड्राई हो जाए, ये up to ten to fourteen fifteen days भी ले सकता है। वह इसमें आपको वरी करने की ज़रूरत नहीं, वो ऑटोमेटिक होगा और आपको उसमें कोई पाउडर और वो कोई ऑयल वो कुछ भी लगाने की ज़रूरत नहीं है जब तक वो ऑटोमेटिक ड्राई होता है। बट अगर उसमें से स्मेल आ रही है और उसमें पस जैसा लग रहा है और वो ड्राई नहीं हो रहा है तो आपको डॉक्टर को दिखाने की ज़रूरत है। और कोशिश करें कि जब तक वो अम्बिलिकल कॉर्ड अटैच है तो आप अपने baby को स्पंज बाथ ही दें और उसे स्टेराइल से साफ़ करते रहे और कोशिश करें कि उसको ज़्यादा गीला ना रखें जिससे कि वो जल्दी ड्राई हो जाए और फॉल हो जाए। यूरिन और स्टूल्स के बारे में baby के जब baby बर्थ करता है तो उसके एक से दो दिन बाद वो यूरिन पास करता है। शुरू में वो कंसंट्रेट होता है, बट धीरे धीरे उसका कलर चेंज होता है। ऐसे ही स्टूल के साथ है, जब वो स्टूल पास करता है तो शुरू में वो ग्रीनिश ब्लैक होता है, बट धीरे धीरे लाइट ग्रीन होता है, फिर ग्रीन होता है, फिर येलो होता है, फिर पेल येलो होता है। तो ये ऐसे फाइव कलर चेंज करते हैं। कभी वो वाटरी होगा, कभी वो मस्टर्ड सीड जैसा उसमें दाने होंगे, बट इसमें आ, वो चेंज होता रहेगा क्योंकि वो आपका आ, आपका फीड ले रहा है, बाहर का कुछ भी नहीं खा रहा है, तो वो सारी चीज़ें नॉर्मल हैं। हम इसमें वरी करने की ज़रूरत तब है जब आप अगर उसे बाहर का कुछ भी खिलाते हैं पिलाते हैं, तब आपको इसमें वरी करने की ज़रूरत है। बट अगर आप ब्रेस्ट फीड करा रहे हैं तो इसमें टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है और ये स्टूल में चेंज होगा और जितना वो स्टूल पास करेगा आपके लिए उतना ही अच्छा है, क्योंकि उसके अंदर की सारी गंदगी निकल जाएगी और उससे जॉन्डिस का ख़तरा भी नहीं रहेगा। तो वो दिन में चार से पाँच बार भी कर सकता है और हो सकता है कि पाँच दिन में एक बार करे, ऐसा भी हो सकता है। तो इसमें आपको टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। ऐसा है कि पहले का लोगों का मानना था कि जो छोटे बच्चे रहते हैं उनके आँसू नहीं आते हैं, बट ऐसा नहीं है। बहुत सारी चीज़ें हैं जिसकी वजह से बच्चों को आँसू आते हैं या आँख से पानी गिरना जिसको हम कहते हैं वो हो सकता है। बट इसमें एक चीज़ आपको ध्यान रखनी है कि वो कुछ इरिटेशन की वजह से भी हो सकता है, कुछ इन्फेक्शन की वजह से भी हो सकता है। But most of the time ऐसा होता है कि बच्चों के जो टीयर डक्ट है वो खुले नहीं होते हैं, वो क्लोज़ होते हैं, जिसकी वजह से पानी अपने आप बहता रहता है। तो आपको क्या करना है, उस ये वाले पार्ट को आपको baby के मसाज करना है जिससे कि उसका टीयर डक्ट ओपन हो जाए और हमेशा पानी ना बहता रहे। तो ये चीज़ें आपको ध्यान रखनी है। अच्छे से मसाज करने से वो हेल्दी होता है और उसके मसल्स अच्छे और स्ट्रॉन्ग होते हैं। बट मैं ये सजेस्ट करूँगी और मेरे डॉक्टर ने भी ये सजेस्ट किया था कि आप शुरू के वन वीक तक baby को मसाज करना स्टार्ट ना करें, क्योंकि आप जैसे ही देखते हैं कि baby को आप मसाज कर रहे हैं वो बहुत अच्छी नींद लेता है और इतनी अच्छी नींद लेता है कि हम उसको फीड कराने के लिए उठाते हैं तो भी नहीं उठता है। तो आप कोशिश करें कि शुरू के वन वीक तक उसको मसाज ना करें और उसे एवरी टू आवर में फीड कराएं। कब तक? जब वन मंथ तक। वन मंथ तक ये कंपलसरी है कि एवरी टू आवर आपको फीड कराना ही कराना है, चाहे आपका baby कितनी भी गहरी नींद में सो रहा हो, उसे उठाइए, उसको हिलाइए डुलाइए, कुछ भी करिए और बट उसको टू आवर में फीड कराइए। कभी ऐसा होता है कि वो बहुत गहरी नींद में है और वो उठ नहीं रहा है, तो आप इसे आ, आ, ढाई घंटे या तीन घंटे का गैप ले सकती हैं, बट आप कोशिश करें कि आप उसे फ़ीड कराते रहे और उसका जितना भी यूरिन और मोशन पास हो रहा है वो होने दें। और उनका सिर्फ एक ही लैंग्वेज होता है, वो है सिर्फ रोना, और वो उसके थ्रू ही हमको बताना चाहते हैं कि वो क्या चाहते हैं। तो इसके चार पांच कारण हो सकते हैं कि वो क्यों रो रहे हैं। तो सबसे पहला रीज़न तो ये है कि वो हंग्री है। अगर वो उसको भूख लगेगी तो वो कैसे एक्सप्रेस करेगा, रो के ही करेगा ना। तो वो रोएगा तो आपको धीरे धीरे समझ आने लगेगी चीज़ें कि वो रो कब रहा है और आ, किस चीज़ के लिए रो रहा है। तो पहला हो सकता है कि उसे बहुत भूख लगी है, दूसरा हो सकता है कि उसको बहुत गर्मी लगी है, अनकंफर्टेबल फील कर रहा है। अगर आपने और थर्टी फाइव डिग्री या थर्टी डिग्री है फिर भी उसको स्वेटर पहना के रखा है तो फिर ऑब्वियस है कि उसको भी गर्मी लगेगी। तो ये चीज़ें आपको समझनी है। और हो सकता है कभी उसको बहुत ठंड लग रही है तो भी वो रोएगा, और वो अनकंफर्टेबल फील कर रहा है, कुछ उसको हमने गोदी में उठाया तो वो उसको अच्छा नहीं लग रहा है, या बिस्तर में लिटाने से बेड में कुछ अच्छा नहीं लग रहा है तो वो अनकंफर्टेबल होगा तो भी रोएगा। और हो सकता है कि वो बोर हो गया है, ये बहुत अनयूजुअल है, बट हाँ बच्चे इसलिए भी रोते हैं कि वो बोर हो गए हैं और वो एक ही चीज़ को देखते देखते बोर हो गए। तो हम देखते हैं कि कई बार हम उसे हिलाते डुलाते हैं, घुमाते हैं, तो वो अच्छा फील करने लगते हैं, खुश हो जाते हैं। और सबसे लास्ट रीज़न है कि वो वो सिक हैं, इल है, उनको कुछ पेन हो रहा है। तो ये ये कंडीशन हमको समझ नहीं आती जल्दी कि क्या हो रहा है baby के साथ। तो ऐसे केसेस में आपको डॉक्टर के पास ले जाना चाहिए और उनसे पूछना चाहिए। तो ये सारी चीज़ें मैंने एक्सपीरियंस की है जो मैंने आपके साथ शेयर की है। और भी बहुत सारे डिटेल्स हैं, बहुत सारे आ, है जैसे कि हम baby को हगीज़ पहनाए या ना पहनाए, baby को पेट भर रहा है कि नहीं कैसे पता चले, तो वो सारी वीडियोस भी मैं बनाऊंगी। आप इस वीडियो को ज़रूर देखें, लाइक करें और सब्सक्राइब करें। और आगे और भी वीडियोस आपको चाहिए तो कमेंट करके ज़रूर बताएं कि क्या क्या आप जानना चाहते हैं, कुछ आपके क्वेश्चंस हैं तो आप कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं और मुझे पूछ सकते हैं। तो thank you so much for watching.